स्वा करते हैं दोस्तों आज के हमारे इस lecture में set theory में सब सुरे बात करते हैं Set क्या होता है तो set हमारा क्या होता है It is a collection of unordered element विचनओ इस और इनी element को क्या कहते हैं अब्जेक्ट कहते हैं which known as object or member of set या तो object यहां पर हम कहते हैं member of set कहते हैं तो यह हमारा क्या होता है set होता है set को रिपियन करने के कुछ इस तरीके से एक रिपियन करते हैं जैसे मैं चलो one two three four यह set हो गया set a कली बैसे इसके अंदर में elements को लिखते हैं कोई element set केने belongs करता या नहीं करता तो इसको mathematical form में कैसे लिखोगे तो कुछ इस तरीके से मानने के चलो a is a is a element of set a तो इसको मैं कैसे लोंगा a belongs to a अगर मैं मानने के चलो b is not a element of set a तो इसको इस तरीके से लिखते हैं अगर कोई element है तो इसको a belongs to a ले इसको belongs to बोलते हैं belongs to a अगर नहीं है तो b not belongs to a यह तो तरीका जिसमें mathematical form में हम set के element को लिखते हैं अब बात करते हैं set को represent कैसे करते हैं तो represent करने की तीन technique होती है representation of set सबसे पहली जो method होती जिसको बोलते है statement statement method होती है second होती हमारी roster और third जो होती हमारी description तीन technique होती जिनके help से हम क्या करते हैं set के अंदर के element को represent कर सकते हैं सबसे बात करते है statement की तो इसमें statement के form में रखते हैं मान के चलो जैसे की the set of the set of natural number from one to ten तो यह हमारा मतलब मैं इसका मतलब मेरा set के अंदर element है one से लिके 10 दा क्यों तो statement के form में लखा हुआ है मैंने उसको इसी को roster के form में लखूंगा तो इस तरी किसे लिखा है a is equal to one two three four five six seven eight nine ten मतलब वो set के सारे elements को अगर मैं लिखते हूं तो रोस्टर के form में होता और मैंने के लिख दिया x यहां पर हमारा x क्या है x is the element from one two ten यह हमारा तरीका होता है set को ही 10 करने का